दोस्तों, आचार्य Chanakya एक महान ज्ञानी के साथ साथ एक अच्छे नीतिकार भी थे। उन्होंने अपने नीतियों में मनुष्य जीवन को सुखकर बनाने के लिए बहुत से महत्वपूर्ण बातें बताई है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आचार्य Chanakya जी ने कहा है कि स्त्री गैर मर्दों की ओर ज़्यादा आकर्षित क्यों होती है। दोस्तों, हम Chanakya niti में अपने या अपने आसपास में रहने वाले लोगों के विषय में जान सकते हैं। दोस्तों, माना है कि हमारे देश में ऐसे लोग भी हैं जो कि Chanakya niti पर यकीन नहीं करते। वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो किसी प्रकार की परेशानी होने पर तुरंत Chanakya niti के माध्यम से ही समस्याओं का हल ढूंढने लग जाते हैं। दोस्तों, Chanakya niti में पुरुषों और स्त्रियों के कई प्रकार के बारे में लिखा गया है। हम अपने इस वीडियो में महिलाओं के बारे में आपको जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, Chanakya niti के अनुसार जानते हैं कि स्त्री के कई प्रकार और उनके लक्षण और उनका स्वभाव कैसा होता है। दोस्तों, Chanakya niti में स्त्रियों को कई भागों में बांटा गया है। सबसे पहले बताया जाता है कि शंखिनी स्वभाव की स्त्रियां अन्य स्त्रियों से थोड़ी लंबी होती है। इनमें से कुछ मोटी कुछ पतली होती है। उनकी नाक मोटी, आंखें स्थिर और आवाज़ गंभीर होती है। यह हमेशा अप्रसन्न ही दिखाई देती है और बिना कारण क्रोध किया करती है। दोस्तों, यह पति से रूठी रहती है। पति की बात मानना इन्हें गुलामी की तरह लगता है और इनका मन सदैव भोग विलास में डूबा रहता है। दोस्तों, इन औरतों में दया भाव बिल्कुल भी नहीं होता, इसलिए यह परिवार में रहते हुए भी उनसे अलग रहती है। ऐसी स्त्रियां संसार में अधिक पाई जाती है। दोस्तों, ऐसी लड़कियां चुगली करने वाली यानी कि बात इधर उधर करने वाली होती है और वे अधिक बोलती है, इसलिए लोग इनसे कम ही बोलते हैं। दोस्तों, इन औरतों की आयु लंबी होती है। इनके सामने पति और परिवार नष्ट हो जाते हैं। अंत समय में यह बहुत दुख भोगती है। यह समय समय पर मरने की बार बार इच्छा करती है, लेकिन इनकी मृत्यु नहीं होती। इसके बाद आचार्य Chanakya जी कहते हैं कि चित्रिणी स्त्रियां चित्रिणी स्त्रियां पतिव्रता और परिजनों पर स्नेह करने वाली होती है और यह हर काम बड़ी शीघ्रता से करती है। इनमें भोग की इच्छा थोड़ी होती है। श्रृंगार आदि में इनका मन नहीं लगता। इनसे ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं होता, परंतु यह बुद्धिमान और विदुषी होती है। दोस्तों, आचार्य Chanakya जी कहते हैं कि गाना बजाना और चित्रकला इन्हें विशेष प्रिय होता है। यह तीर्थ व्रत और साधु संतों की सेवा करने वाली होती है। यह देखने में बहुत सुंदर होती है। दोस्तों, आचार्य Chanakya जी कहते हैं कि इनका मस्तिष्क गोलाकार, अंग कोमल और आंखें चंचल होती है। इनकी आवाज़ कोयल के समान होती है और बाल काले होते हैं। आचार्य Chanakya जी कहते हैं कि इस जाति की महिलाएं बहुत कम होती है। यदि इनका जन्म गरीब परिवार में भी हो तो ये भविष्य में पटरानी के समान सुख भोगती है। दोस्तों, अधिक संतान होने पर भी लगभग इनकी तीन संतानें जीवित रहती है और इनमें से एक को राजयोग होता है।
इस जाति की स्त्रियों की आयु 48 साल के लगभग होती है। इसके बाद आचार्य चाणक्य जी कहते हैं, हस्तिनी महिलाएं। हस्तिनी महिलाओं का स्वभाव बदलता रहता है। इनमें भोग विलास की इच्छा अधिक रहती है। यह हर हंसमुख स्वभाव की होती है और भोजन अधिक करती है। इनका शरीर थोड़ा मोटा होता है। यह प्राय आलसी होती है। ये क्रोधित स्वभाव की होती है। इनके गाल, नाक और कान, मस्तक का रंग गोरा होता है। इन्हें क्रोध अधिक आता है, तभी कभी-कभी इनका स्वभाव बहुत अधिक क्रूर हो जाता है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि इनके पैरों की उंगलियां टेढ़ी मेढ़ी होती है। इनकी संतानों में अधिक लड़के होते हैं। आंखें ये और वे बिना रोगी रोग के रोगी बनी रहती है। इनका पति सुंदर और गुणवान भी होता है। दोस्तों, इनके झगड़ालू स्वभाव के कारण इन्हें परिवार में कलेश करने में मज़ा आता है। इनके पति इनसे दुखी होते हैं। ऐसी औरतें धार्मिक कार्य के प्रति बिल्कुल भी आस्था नहीं रखती। दोस्तों, इन्हें स्वादिष्ट भोजन करना बेहद पसंद होता है। इन औरतों की आयु तिहत्तर वर्ष के लगभग की होती है और इनके कई गर्भ खंडित भी हो जाते हैं। इन्हें अपने जीवन में अनेक कष्ट झेलने को मिलते हैं। इनकी इसी दुष्ट स्वभाव के कारण परिवार में इनकी पूछ परख भी नहीं होती, यानी कि ये परिवार में इनकी इज्जत नहीं होती और ये भोग विलास में ज़्यादा अनुभव रखती है। तो दोस्तों, यह थी आचार्य चाणक्य के अनुसार कुछ ऐसी औरतें जो भोग विलास के तरफ ज़्यादा आकर्षित होती है।